जय हिंद साथियों। तो jharkhand police CONSTABLE के फॉर्म जनवरी में आए थे, 22 जनवरी से लेकर 22 फरवरी तक इसके फॉर्म अप्लाई हुए थे और इसमें लगभग 15 लाख से भी ज़्यादा लोगों ने अप्लाई किया है। और वैकेंसी की बात करें तो लगभग 5000 इसमें वैकेंसी है। तो सबसे हाईएस्ट अर्थात एसएससी जीडी से भी हाईएस्ट, यूपी पुलिस से भी हाईएस्ट, जिस भी भर्ती में ज़्यादातर फॉर्म आते हैं उन सभी से हाईएस्ट पर सीट पर कंपटीशन इस भर्ती में होने वाला है। क्योंकि अगर हम यूपी पुलिस में देखें तो उसमें केवल सत्तासी बच्चे थे एक सीट पर कंपटीशन के लिए, किंतु इसमें एक सीट पर लगभग 300 कैंडिडेट है। वहीं एसएससी जीडी में भी देखें तो उसमें भी एक सीट पर लगभग 200 या फिर 250 बच्चे होते हैं, किंतु jharkhand police CONSTABLE में एक सीट पर लगभग 300 कैंडिडेट फाइट करेंगे। और इसमें सबसे पहले फिजिकल होगा, ये आपको पता होगा। तो इसके फिजिकल के एडमिट कार्ड कब तक जारी होंगे, क्योंकि पहला स्टेज फिजिकल का है तो आगे का जो आपका प्रोसेस होने वाला है वो आपकी रनिंग का होगा। तो फिजिकल के एडमिट कार्ड कब तक आ सकते हैं, कब तक इसके फिजिकल हो सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग परेशान हैं, फॉर्म इसके जो है वो अप्लाई हो चुके हैं, तो सभी ये सोच रहे हैं कि इसका जो फिजिकल होगा वो इलेक्शन से पहले होगा या फिर इलेक्शन के बाद होगा। तो जो कुछ भी आपका डाउट बन रहा है वो मैं आज के इस वीडियो में क्लियर करने की कोशिश करूंगा। उसके बाद एग्जाम कब तक हो सकते हैं, एग्जाम में आपको कितना टाइम मिल सकता है इसके फिजिकल के बाद। तो अभी यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं फिजिकल को लेकर। और फ्रेंड्स, अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिलेगा, जो कुछ भी होगा बिल्कुल रियल हम आपको बताएंगे। ऐसा नहीं है कि आपको बहका कर रखे। अगर आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो आपको पता होगा कि यहाँ पर रियल अपडेट मिलती है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले फिजिकल डेट के बारे में। देखिए, फिजिकल डेट को लेकर सभी के मन में केवल एक ही डाउट है, केवल एक ही डाउट सभी के मन में बना हुआ है कि इलेक्शन से पहले होगा या फिर इलेक्शन के बाद होगा। और अभी तक कोई ऑफिशियल डेट नहीं आया है। बहुत सारे लोग न्यूज़ का कटिंग आपको दिखाकर बोलेंगे, बाकी अभी तक ऑफिशियल कोई भी डेट नहीं आया है। तो देखिए, पूरी जो संभावना है, अब आपके जो फिजिकल होने की संभावना है वो इलेक्शन के बाद ही होगा। तो ये डाउट में आप ना रहिए कि इलेक्शन से पहले फिजिकल हो सकते हैं। 80% से भी ज़्यादा संभावना है कि आपके जो फिजिकल होंगे वो इलेक्शन के बाद होंगे। इलेक्शन के बाद के बारे में बात करें अर्थात कब तक हो सकते हैं, तो फिजिकल का जो एक एक्सपेक्टेड डेट रहेगा वो जून जुलाई में रहेगा। जून जुलाई में ही आपके फिजिकल हो सकते हैं, उससे पहले होने की बहुत ही कम संभावना है। क्योंकि अगर ये अभी स्टार्ट कर देते हैं, जैसे अप्रैल में स्टार्ट ये कर देते हैं, तो लगभग 15 लाख लोगों का फिजिकल कराना आसान नहीं होगा। एक से दो महीने तो इसके फिजिकल आराम से चलेंगे।
क्योंकि सी I S F या फिर अदर जो वैकेंसी जिसमें सबसे पहले फिजिकल होता है, आप लोग देखते होंगे कि उसका फिजिकल लगभग एक महीने चलता है, तो एक से दो महीने भी इसके फिजिकल चल सकते हैं, क्योंकि इसका केवल यूनिट झारखंड में ही है तो उन्हीं के बटालियन में उन्हीं के यूनिट पर फिजिकल होगा। तो आप लोग इस भ्रम में ना पड़िए, पूरे यूट्यूब पर इस भ्रम में ना घूमिए कि अभी एडमिट कार्ड आने वाले हैं, कल आ जाएगा। जो कुछ भी रियलिटी है वो मैं बताने की कोशिश करता हूँ। नाइन्टी परसेंट यही संभावना है, तो पूरी संभावना है जून जुलाई तक। एडमिट कार्ड के बारे में बात करें तो एडमिट कार्ड तो उससे दस दिन या फिर पंद्रह दिन पहले आएगा, क्योंकि अभी तक देखिए कुछ नोटिस भी नहीं आ रहा है, तो इसलिए अभी कोई संभावना नहीं है कि आपके फिजिकल अप्रैल या फिर हो पाएंगे अप्रैल में। तो संभावना पूरी यही है कि आपके जो फिजिकल होंगे जून जुलाई में हो सकते हैं। और देखिए एग्जाम के लिए कितना टाइम मिलेगा, जैसा ही आपका फिजिकल होगा उसके बाद ये बिल्कुल भी टाइम नहीं देंगे। अगर फिजिकल समाप्त होता है उसके पंद्रह दिन या फिर एक महीने बाद ही आपके एग्जाम कंडक्ट करा लेंगे, क्योंकि एग्जाम में कम बच्चे हो जाएंगे, फिजिकल में ऑलरेडी बहुत सारे लोग बाहर हो जाएंगे, तो एग्जाम में कम कैंडिडेट बचेंगे। एग्जाम में ये बिल्कुल भी देरी नहीं करेंगे। दो एग्जाम इन्हें लेना भी है तो बहुत ही फास्ट करेंगे। तो आप लोग अभी क्या कीजिए, अभी आप जो है अपने एग्जाम पर फोकस कर लीजिए, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है। बाद में क्या होगा कि आप रनिंग भी करेंगे तो उस टाइम अपने एग्जाम पर फोकस नहीं कर पाएंगे और रनिंग के तुरंत बाद आपके एग्जाम हो जाएंगे, आपको टाइम भी नहीं मिलेगा। तो अभी आपके लिए बेहतर यही है कि आप अपने एग्जाम पर फोकस करें और इसके एग्जाम की तैयारी के लिए बेस्ट बुक के बारे में बात करें, मिनिमम प्राइस पर, जहां से आप इसके एग्जाम के पैटर्न के बेस पर तैयारी कर सकते हैं, तो आपको चक्षु प्रकाशन की मिल जाती है। ये बुक स्पेशल इस भर्ती के लिए तैयार की गई है और आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग इसे तैयार किया गया है। जो भी आपके एग्जाम का पैटर्न है उसी के बेस पर इसे तैयार किया गया है और इसमें हर एक टॉपिक को कवर किया गया है जहां से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। हर एक सेक्शन को इसमें कवर किया गया है, तो कंप्लीट सिलेबस आपका कवर हो जाएगा अगर आप इस बुक के जरिए तैयारी करते हैं। इसमें आपको मैक्सिमम प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएगा और मैक्सिमम इसमें आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस देखने को मिल जाएगा, जहां से डायरेक्ट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो किस तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं वो सारा कुछ यहाँ पर देखने को मिलेगा और इसमें विथ एक्सप्लेनेशन के साथ हर एक पॉइंट को कवर किया गया है, जिससे अगर आप तैयारी करते हैं तो बेहतर स्कोर आप कर पाएंगे। तो इस बुक को आप बाई कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। बाई करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इसे ऑनलाइन मंगा सकते हैं। बहुत ही मिनिमम प्राइस पर ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस पर क्लिक करके आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, जो कुछ भी रियलिटी थी, जो कुछ भी अपडेट था वो हमने बता दिया। इलेक्शन के बाद ही आपके फिजिकल होने की पूरी संभावना है। उसके बाद एक महीने से दो महीने के अंतर्गत ये दोनों एग्जाम आपका करा लेंगे और उसके बाद रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। तो पूरी संभावना यही है कि मई के बाद ही आपके फिजिकल होने की संभावना है। आगे के जो कुछ भी अपडेट आते रहेंगे इन्फॉर्म कर देंगे। अभी आप अपने स्टडी पर फोकस कीजिए, क्योंकि देखिए तीन सौ बच्चे एक सीट पर है, कंपटीशन कम नहीं है, बहुत ही हाई कंपटीशन है, क्योंकि यहाँ पर हाइट कम मांगा है और जिनकी हाइट कम है उनके लिए इस भर्ती के अलावा और ज़्यादा कोई विकल्प भी नहीं होता और इसमें अच्छा खासा मौका है कि वो सिलेक्शन ले पाएंगे।
चलिए आगे का जो कुछ भी अपडेट आएगा इन्फॉर्म कर देंगे। कोई डाउट है कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए जय हिंद।